जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, स्वागत आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे। तो हाजिर हूं मैं आपके सामने आज की अपनी क्लास के साथ, और आज की इस क्लास में हम लोग अपनी उसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए 2021 और 2022 के हम कर रहे हैं ऑनलाइन वाले पीवाईक्यू। मैं आपको वो सारे सवाल करा रहा हूं जहां मुझे लगता है कि आप या तो फंस सकते हैं या तो आपका ध्यान शायद ना जाए जल्दबाजी में, पेपर में बैठे हुए पेपर के प्रेशर में दिमाग थोड़ा अलग तरह से काम करता है। तो इनका डिस्कशन आप हमारे साथ करिए, इससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है, प्रत्यक्ष रूप से भी और परोक्ष रूप से भी। और यकीन मानिए आप जिस तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर लास्ट मोमेंट में आप इसमें जुड़े रहेंगे तो उससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले कुछ ज़रूरी बातें हैं वो शुरू बता देता हूँ, उसके बाद हम सेशन करेंगे स्टार्ट। पॉलिटी का कंप्लीट रिवीजन करेंगे हम लोग इस रविवार, ठीक है, इस रविवार यानी संडे को कितने बजे से, 6 पीएम से, ठीक है। ऑलमोस्ट तीन घंटे की क्लासेस होंगी, ये तीन घंटे की क्लास होगी। तो उम्मीद करता हूं कि आप इसका रिमाइंडर लगा लेंगे। रिमाइंडर लगाने के लिए आपको करना ये होगा कि ये जो सेशन आपको दिख रहा है यूट्यूब पे अभी, अगर आप इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक तो प्लेलिस्ट दिख जाएगी, आप वहाँ चले जाइएगा। दूसरा, अगर आप teachers adda के होम पेज पे आएंगे तो वहाँ पर आपको ये सेशन जो है वो दिख जाएगा, जो सेशन ये आने वाला है। तो इसको जाकर इसे क्लिक कर दीजिए। कई लोग यहाँ वेट कर रहे होंगे, उनको बोलिए यहाँ आ जाएं। इसे जाकर इस पर लाइक करके अपना नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो है वो क्या है, दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि <clears throat> NCERT filter series को जल्दी जल्दी रिवाइज कर लीजिए और 13 अगस्त को दोपहर 12 बजे से, ठीक 13 अगस्त को दोपहर 12 बजे से आपके लिए एक ऑफलाइन टेस्ट ऑर्गेनाइज किया जा रहा है teachers adda247 के तरफ से। ये टेस्ट सभी के लिए फ्री है, ऑफलाइन मॉक टेस्ट है। पेपर से पहले एक अटेम्प्ट देखकर बैठकर देखिए कि किस तरीके से ऑफलाइन में पेपर होता है, क्या दिमाग पे प्रेशर आता है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं। और ये जो इसका एड्रेस है वो है 629 ground floor, career power branch, main road, Mukherjee Nagar, near Bansiwala sweets. पूरी टीम भी आपको वहाँ मिलेगी, मैं भी मिलूंगा। तो मिलते हैं आपसे 13 अगस्त दोपहर 12 बजे, ठीक। पहले टेस्ट दे लीजिएगा, उसके बाद आगे की बातें कर लेंगे, फिर शाम को तो हमारा क्लास है ही, ठीक। अब अगर आप आ गए हो, जुड़ गए हो तो बताइए आज की क्लास कर दी जाए स्टार्ट। सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों का स्वागत है भाई, ठीक है जी जी जी, धन्यवाद सपना जी, नमस्कार आपको भी।
नहीं बेटा अलग से तो नहीं है, बाकी मैं बात कर लूंगा। धन्यवाद वंदना जी। चलिए तो एक बार फटाफट सारे लोग आ जाओ, सेशन को करते हैं स्टार्ट। ठीक है, शुरू किया जाए। गुड इवनिंग भैया, गुड इवनिंग। ठीक, चलिएगा, पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। ठीक, क्वेश्चन नंबर वन आज का आपकी स्क्रीन पे ये रहा। क्या कह रहा है भाई? क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक महाजनपद के शासकों द्वारा वसूल किया जाने वाला नियमित कर नहीं है? नियमित कर नहीं है। तो फसल पर कर, शिल्पकारों पर कर, चरवाहों पर कर और परिवार पर कर। तो कौन सा एक इसमें से नहीं है? क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल सही है जवाब आप लोगों के, बिल्कुल सही है जवाब आप लोगों के। आपने पढ़ा है कि महाजनपद काल में क्या होगा, जो टैक्सेशन सिस्टम था, जो कर व्यवस्था थी, वो रेगुलेट कर दी गई थी, नियमित कर दी गई थी। ठीक, और इसमें एक तो भाग नामक कर मिलता था जो था वन बाई सिक्स ऑफ प्रोडक्शन। ठीक, बिहार वालों ध्यान दो भाई, उपज का एक बटा छह भाग था जो कि राजा को दिया जाता था, इसीलिए राजा को क्या कहते थे? राजा को षडभागी कहते थे। दूसरा एक टैक्स था जिसको हम विष्टि कहते हैं। ये जो विष्टि नाम का टैक्स था ये क्या था? विष्टि नाम का टैक्स था बेगार यानी फोर्स्ड लेबर, बेगार यानी फोर्स्ड लेबर। क्लियर है? फोर्स्ड लेबर का टैक्स था जिसमें बगैर पारिश्रमिक दिए हुए लिया गया कार्य था। उसके अलावा फसल पे कर मिली गया आपको, शिल्पकारों पर, चरवाहों पर भी कर लगाया जाता था, पर परिवार पर कर किसी तरह का नहीं था। अब यहां पर मैं आपको एक चीज बताता हूं, उसको ध्यान से अपने दिमाग में बिठा लो। ठीक है, तुमको मैंने पढ़ाया था कि चोल पीरियड में, चोल काल में उनके अभिलेखों में, चोलकालीन अभिलेखों में 400 से अधिक कर सूचक शब्द मिले हैं, कर सूचक शब्द मिले हैं। ठीक, जिसमें कदिमाई जो है वो क्या था? भू राजस्व था उनका। कदिमाई क्या था उनका? लैंड रेवेन्यू था, लैंड रेवेन्यू था। ठीक है, चोल काल में पारिवारिक संपत्ति जब उत्तराधिकार में मिलती थी उस पर कर लगता था। महाजनपद काल में परिवार पर कोई कर नहीं है। लेकिन अगर ऐसा ही सवाल बनाकर चोल में दे दे तो याद रखना चोल पीरियड में, जो दसवीं सदी का चोल पीरियड था, उसमें पारिवारिक संपत्ति पर कर लगाया जाता था। ठीक, वहां देखकर अगर सवाल फंसाएगा तो ये मत कर देना कि नहीं वहां पे परिवार पे कर नहीं लगता था, हमने तो पढ़ा है। ये बात हो रही है महाजनपद की, चोल काल में पारिवारिक संपत्ति पर कर लगता था। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट?
ठीक है, चलो अगला सवाल देखो। निम्नलिखित में से स्वाभिमान आंदोलन किसने शुरू किया? बताइएगा, स्वाभिमान आंदोलन किसने शुरू किया? एक बार फटाफट सेशन को शेयर कर दीजिए, कह दीजिए सारे लोगों को कि आ जाएं। तो स्वाभिमान आंदोलन जो है वो किसने स्टार्ट किया था? ईवी रामास्वामी पेरियार, श्री नारायण गुरु, भीमराव अंबेडकर, स्वामी विवेकानंद। तो answer to this question is, आप लोगों ने अभी पहली वाली क्लास में इसमें किया था, answer to this question is Periyar, बिल्कुल ठीक है। अगला सवाल देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अब स्टेटमेंट देख के घबराने मत लगना, आराम से पढ़ के सब जवाब दो, ठीक है। क्या कह रहा है भाई, क्या कह रहा है भाई? कह रहा है कि air is mixture of various gases, choose the correct statement about air from the following statement. वायु विभिन्न गैसों का सम्मिश्रण है, वायु के विषय में सही कथन का चुनाव करना है। पहला कह रहा है plants take nitrogen directly from the air, पौधे वायु से सीधे नाइट्रोजन लेते हैं। दूसरा कह रहा है हरे पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं। और फिर कह रहा है हीलियम, ऑर्गन और ऑक्सीजन गैस वायु में प्रचुर मात्रा में है। बताइए क्या हो जाएगा आंसर? तो आपके ऑप्शन क्या क्या हैं? और चौथा कह रहा है छोटे छोटे धूल कण भी वायु में मौजूद हैं। आपके ऑप्शन है ए और सी सत्य है, बी और डी असत्य है, ए और डी सत्य है, बी और सी असत्य है, ए और सी असत्य है जबकि बी और सी क्या है, बी और डी क्या है, सही है। और फिर कह रहा है B and C are true but A D are false. क्या हो जाएगा जवाब? तो पहला कह रहा है पौधे वायु से सीधे नाइट्रोजन लेते हैं, गलत बात है ये, ठीक। हरे पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ये चीज होती है। हीलियम, ऑर्गन और ऑक्सीजन गैस वायु में प्रचुर मात्रा में नहीं, आपको पता है 99% तो दो ही गैस मिलकर बना देती है, N2 और O2, यही दो गैस मिलकर बना देती है। इसमें ये 78% है और ये आपका 21% है, है ना। फिर कह रहा है छोटे छोटे धूलकण वायु में मौजूद हैं, बिल्कुल सही बात है ये, बिल्कुल सही बात है ये, ठीक। तो ए गलत हो गया, सी गलत हो गया, तो क्या हो जाएगा? ए और सी असत्य है जबकि बी और डी क्या है, सत्य है। Option number C is the right answer, ठीक है। तो हाँ थोड़ी सी बढ़ा लो। फिर देखो अगला क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन से तरीके का प्रयोग 19वीं शताब्दी के सुधारकों ने समाज में फैली हानिकारक प्रथा को चुनौती देने के लिए किया? उन्होंने क्या मेथड चूज किया, कौन सा तरीका इस्तेमाल किया कि उन्होंने क्या किया इसमें, उन्होंने प्रथाओं ठीक है, उन्होंने प्रथाओं के विरुद्ध धरना देना शुरू कर दिया। जो लोग इन प्रथाओं का अनुसरण करते थे उनको विशेष नाम से पुकारना शुरू किया। उन्होंने प्राचीन धार्मिक ग्रंथों से ऐसे श्लोक या वाक्य संदर्भित करने का प्रयास करते थे जो उनकी सोच का समर्थन करते हों। और फिर कह रहा है रीति रिवाजों का गुणगान करना शुरू किया। क्या करना शुरू किया भैया उन्होंने? तो option number C is the right answer, बिल्कुल ठीक है। वो क्या करेंगे? प्राचीन धार्मिक ग्रंथों से ऐसे श्लोक वाक्य संदर्भित करने का प्रयास करते थे जो उनकी सोच का क्या कर रहे होंगे, समर्थन कर रहे होंगे। आपको मैंने एक नाम बताया था और वो नाम है मुमताज अली का। ठीक, मुमताज अली का। मुमताज अली ने क्या किया, कुरान का एग्जाम्पल देते हुए, कुरान का एग्जाम्पल देते हुए कहा कि जो मुस्लिम लड़कियां हैं वो क्या करेंगी, मुस्लिम लड़कियां क्या करेंगी, तो मुस्लिम लड़कियां भी शिक्षा प्रदान, शिक्षा ग्रहण कर सकती हैं। मुस्लिम लड़कियां लड़कियां भी शिक्षा ग्रहण कर सकती हैं। ये बात उन्होंने कब बोली? कुरान शरीफ का एग्जाम्पल। ऐसे ही राजा राम मोहन राय ने जब सती प्रथा का विरोध किया तो उन्होंने धार्मिक ग्रंथों से उसका एग्जाम्पल दिया। विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया गया तो उसमें भी धार्मिक ग्रंथों का क्या किया गया, एग्जाम्पल। जिस धार्मिक ग्रंथ को लेकर लोग कहते थे कि ऐसा हमारे धर्म में नहीं लिखा है, उनको ये बात समझाई गई कि धर्म में ऐसी कोई बात नहीं है जो आप कह रहे हैं, धर्म में कहीं भी सती प्रथा जैसी प्रथा का समर्थन नहीं है। ठीक है, तो उनके एग्जाम्पल वहीं से आते थे। बिल्कुल सही है बेटा, शाबाश। अगला सवाल देखो, कह रहा है who said the following statement in context of the formation of states after India's independence. ठीक, भारत की आजादी के बाद स्वतंत्र भारत में राज्यों के गठन के संदर्भ में यह कथन किसने कहा कि राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने वाली हर चीज आगे बढ़नी चाहिए, उसके रास्ते में रुकावट डालने वाली हर चीज को खारिज कर दिया जाना चाहिए। हमने यही कसौटी भाषाई प्रांतों पर भी अपनाई है। इस कसौटी के हिसाब से हमारी राय में इस मांग को समर्थन दिया जा सकता। जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, मोहनदास करमचंद गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल। क्या हो जाएगा जवाब? तो आजादी के बाद कही जा रही है, यानी फिफ्टीन नाइन, फिफ्टींथ अगस्त 1947 के बाद का स्टेटमेंट है और राज्यों के गठन के संदर्भ में कही जा रही है। किसको क्या लग रहा है आपको, कौन इसमें ज्यादा फिट बैठ रहा है? भाषाई बात जो हो रही थी, जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल शुरू में दोनों लोग विरोध कर रहे थे, बाद में फिर पटेल ने उसका क्या किया, समर्थन। शुरू में विरोध किया था, बाद में समर्थन किया था। उसी समर्थन को करते हुए वल्लभ भाई पटेल ने यह बात बोली थी कि हमें लगता है कि इस आधार पर हम समर्थन दे सकते हैं। तो option number D is the right answer. Next question देखो, क्या कह रहा है, पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घंटे में कितने डिग्री घूमती है? 90, 60, 30 या फिर 15? बताइए।
पृथ्वी अपने अक्ष पर एक घंटे में कितने डिग्री घूमती है? आज कहां रह गए बाकी लोग भाई, बोलो आए जल्दी क्लास में, और लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताना है आपको। <clears throat> ऑप्शन नंबर, नमस्कार Rajesh ji, option number D is the right answer. 15 degree by 360 degree का पूरा सर्किल है, 24 घंटे में एक चक्कर लगाती है, काट दोगे तो कितना आ जाएगा, 15 डिग्री आ जाएगा। ठीक, तो एक घंटे में कितने डिग्री घूम जाती है वो, 15 डिग्री घूम जाती है। ठीक, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा तिब्बत वर्मा परिवार से संबंधित है? असमीज, फारसी, सिंधी, खासी। बताइएगा निम्नलिखित में कौन सी भाषा तिब्बत वर्मा परिवार से संबंधित है? क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? अच्छा ठीक है आशीष पंत जी, कर लेंगे। अरे सब बढ़िया होगा यार, तुम लोग पेपर उड़ा के रख दोगे, टेंशन मत लो बिल्कुल। तो निम्नलिखित में कौन सी भाषा तिब्बत वर्मा परिवार से संबंधित है? असमिया, फारसी, सिंधी या फिर खासी? बताइएगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खासी। मैंने आपको दो तीन बातें बताई थी। इंडो यूरोपियन लैंग्वेज, वो भाषा जो यूरोप में और कहां बोली जाती है, यूरोप में और भारत में बोली जाती है, जिनको हम भारोपीय भाषा बोलते हैं। उसमें संस्कृत और संस्कृत से उपजी बहुत सारी भाषाएं आती हैं। ठीक है, साथ ही साथ इसमें इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन ये सब भी आती हैं जो कहीं ना कहीं संस्कृत के नजदीक हैं अपने ओरिजिन में। फिर दूसरे नंबर पर इसमें आती है द्रविड़ परिवार की भाषाएं, द्रविड़ परिवार भाषा। द्रविड़ परिवार भाषा में इसमें तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम, ये चार भाषाएं आती हैं। फिर एक भाषा परिवार आता है जो कि है ऑस्ट्रो एशियाटिक, जो कि क्या है, ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा समूह। ये जो समूह है ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा समूह, इसमें मध्य भारत के अंदर जो भाषाएं बोली जाती हैं, खासकर जो झारखंड के इलाके में और एमपी वाले इलाके में, छत्तीसगढ़, इन सब जगहों पर मध्य भारत में बोली जाने वाली भाषाएं ऑस्ट्रो एशियाटिक समूह में आती हैं। और फिर आप आ जाइए नॉर्थ ईस्ट को, नॉर्थ ईस्ट में यहां पर तिब्बत वर्मा परिवार की भाषाएं बोली जाती हैं। तिब्बत वर्मा परिवार की भाषाओं के अंदर इसके आपको क्या-क्या मिल जाता है, तो बस इतना याद रखना, असम में बोली जाने वाली असमीज को छोड़कर बाकी नॉर्थ ईस्ट की जितनी भी भाषाएं होंगी वो सब तुम्हें कहां मिलेंगी? इस तिब्बत वर्मा फैमिली में। मात्र एक असमीज था जिसको छोड़ा गया क्योंकि असमीज का ओरिजिन कहीं ना कहीं संस्कृत से माना जाता है, इसीलिए एग्जामिनर ने ऑप्शन नंबर ए असम लिखा ताकि आप तिब्बत वर्मा को देखकर आप असम को समझें कि हाँ ये तो उधर की ही भाषा है और आप ऑप्शन नंबर डी तक पहुंच ही ना पाएं। इसी वजह से आप में से बहुत सारे लोगों ने ऑप्शन नंबर ए चूज किया है। ऐसे ही गलती एग्जाम में होती है दो अर्थों में। पहला, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता, दूसरा, अगर आप सवाल को पूरा पढ़ते नहीं। ह्यूमन नेचर है, बहुत सारे लोग ऑप्शन नंबर डी तक पहुंचते ही नहीं है, इस वजह से आपसे गलती हुई है। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा भाई, ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा। क्या कह रहा है? ए और आर को पढ़ना है और सही विकल्प चुनना है। असर्शन क्या कह रहा है? असर्शन कह रहा है पक्की दुकानों में बेचे जाने वाला सामान आमतौर पर साप्ताहिक बाजारों में बेचे जाने वाले सामान से महंगा होता है। Goods sold in a permanent shop are usually costlier than goods sold in the weekly market. दूसरा कह रहा है, रीजन क्या कह रहा है? रीजन कह रहा है कि पक्की या स्थायी दुकान को कई तरह के खर्चे जोड़ने होते हैं, दुकानों के किराए, बिजली के बिल, कर्मचारियों की तनख्वाह, इस तरह से उन्हें कई सारे क्या करने पड़ते हैं, एक्स्ट्रा एडिशन करने पड़ते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए और आर के बीच में क्या होना चाहिए? क्या बताया था मैंने असर्शन रीजनिंग में? क्योंकि का संबंध बनना चाहिए। तो बताइएगा क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? What should be the right answer? क्या हो जाएगा जवाब बताओ जल्दी, बोलो। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिल्कुल सही है। इसीलिए महंगी होती है क्योंकि क्या होता है वहां पर आपको बहुत सारे एडिशनल सामान जोड़ने पड़ते, एडिशनल खर्चे जोड़ने पड़ते हैं, इसलिए जो मूल्य होनी चाहिए, जो होना चाहिए, उससे कई बार क्या हो जाता है वो ज्यादा। जबकि स्थानीय बाजार जो लगते हैं, जो साप्ताहिक बाजार लगते हैं, संडे मार्केट, मंडे मार्केट, वहां पर ये चीजें उतना मायने नहीं रखती हैं, इसलिए वहां पर चीजों को थोड़ा सा प्राइस क्या हो जाएगा, कम होगा, तो भी मामला सही रहेगा। अगले सवाल पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अच्छे से पढ़ के जवाब दीजिएगा। क्या कह रहा है भाई? लता जो है लता सुबह पांच बजे चाय बेचती है, ठीक, Lata sells tea at five P M. फिर कह रहा है वह बहुत दूर स्थित कुएं से पानी भरने या लाने ले जाती है। घर पहुंचने के बाद वह खाना बनाती है, कपड़े धोती है, घर की सफाई करती है, झाड़ू पोछा करती है और उसके बाद वह अपनी चाय की दुकान के लिए सामान खरीदने जाती है। तो सुबह सुबह वो चाय बेच रही है, उसके बाद वो घरेलू काम कर रही है, उसके बाद वो घरेलू कार्य कर रही है और उसके बाद वो अगले दिन के अपने दुकान की क्या कर रही है, वो तैयारी कर रही है। तो आपसे पूछ रहा है इन सबको अगर हम एक साथ उल्लिखित करें तो हम किस तरीके का कार्य बोल सकते हैं? देखभाल कार्य के जैसे, दोहरे बोझ के जैसे, दोहरे बोझ के जैसे, गृह कार्य जैसे या भुगतान के बदले। Care giving, double burden, house work और पेड वर्क, क्या बोला जा सकता है? यार मेरे को तुम लोगों के कमेंट नहीं दिख रहे हैं, मैं पता ही नहीं चल रहा कमेंट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? What should be the right answer? तो option number B is the right answer, double burden, दोहरे बोझ के जैसा क्या हो जाएगा ये काम। क्यों? वो व्यवसायिक कार्य भी कर रही है, वो व्यवसायिक नियोजन में भी लगी हुई है, ठीक, वो बिजनेस में भी लगी हुई है और फिर वो घर के काम को भी कर रही है, तो एक साथ वो दोहरी जिम्मेदारी निभा रही है, तो इसे हम क्या कहेंगे? डबल बर्डन कहेंगे। अगला सवाल देखिएगा जरा, क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से क्या 1950 में अपनाए गए 1950 में अपनाए गए भारत के वास्तविक संविधान का एक अंग नहीं था? एक अंग नहीं था, बताइए। हाँ, लाइव चैट रुक गया था, मुझे भी यही लग रहा है। बताइएगा, निम्नलिखित में से क्या 1950 में अपनाए गए भारत के वास्तविक संविधान का अंग नहीं था जब हमारा संविधान बना? ऑप्शन है मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मौलिक कर्तव्य, आपातकाल के प्रावधान। क्या हो जाएगा आंसर? अरे इसमें भी देखो कोई गलत जवाब दे रहा है। अरे भाई ये कौन है? दामिनी कुमारी जी आपका जवाब सी आ रहा है, अर्जुन गंगवार जी भी सी जवाब दे रहे हैं, और कौन है भाई? बाकी लोग सी जवाब दे रहे हैं, कुछ लोग बी जवाब दे रहे हैं। बहुत सही बी वालों, शाबाश बेटा। Correct answer is option number C, fundamental duties. क्यों? इनको बाद में जोड़ा गया फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से क्या किया गया था, एक नया पार्ट बना दिया गया था, पार्ट फोर ए बना दिया गया था। पार्ट क्या बना दिया गया था? फोर ए बना दिया गया था और आर्टिकल एक नया जोड़ दिया गया 51 के जगह, उसमें 51 ए भी जोड़ दिया गया और बोला गया कि मौलिक कर्तव्य हैं जिनकी कुल संख्या कितनी है, 11 मौलिक कर्तव्य है वर्तमान में। यह भी याद रखना कि जो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य था, जो ग्यारहवां फंडामेंटल ड्यूटी थी, इसे 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 से जोड़ा गया है। यानी मूल संविधान में 10 मौलिक कर्तव्य थे, बाद में एक और जोड़ा गया तो टोटल कितने हो गए, 11। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जिसमें माता पिता के लिए यह जिम्मेदारी दी गई है कि वो अपने बच्चे को 6 से 14 वर्ष वाली शिक्षा अवश्य रूप से क्या करेंगे, प्रदान कराएंगे। ठीक है, क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? बोलो। सही था, हम डर गए। अरे डरो मत भाई, जब सही आंसर दिए हो तो क्यों। SST by Sunny sir के नाम से बेटा सर्च कर लेना, मिल जाएगा। क्लियर है भाई? चलिए अगला सवाल देखते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक, Amnesty International Organisation of Volunteers अभियान चलाता है। बताओ एमनेस्टी इंटरनेशनल किस लिए चलाया जाता है? बताइए, जवाब दीजिएगा। एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है वो किस लिए चलाया जाता है? क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? नमस्कार रमनदीप जी। <clears throat> हाँ हाँ बिल्कुल लो भाई, एस्टेट के लिए भी लेना है ये session. What should be the right answer? तो एमनेस्टी इंटरनेशनल किस लिए चलाया जाता है? मानवाधिकारों के लिए चलाया जाता है, ह्यूमन राइट्स के लिए चलाया जाता है। 1961 में लंदन में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, 1961 में लंदन में इसकी स्थापना की गई थी। ये मानवाधिकारों के लिए कार्य करता है। अगला सवाल देखो, घेटोआइजेशन, गलत नहीं करना है, अभी तक मुझे लगता है आपका एक भी सवाल गलत नहीं होना चाहिए। घेटोआइजेशन शब्द आमतौर पर निम्नलिखित में कौन से इलाके या क्षेत्रों को दर्शाता है? What is the meaning of ghettoisation? मैंने बता रखा है आपको घेटोआइजेशन, समझा भी रखा है, ध्यान से पढ़ के जवाब दीजिए। इलाका ए, कोई ए नाम का इलाका जहां एक समुदाय के लोग या निवासी अपनी जान के भय के चलते एक साथ रहते हैं। दूसरा कह रहा है इलाका जहां सेना के कर्मचारियों ने कैंप लगा रखे हैं। इलाका सी जहां निवासी वहां के बेहतर स्कूलों के चलते गए हैं, और इलाका डी जहां निवासी अभिजात और विशेषाधिकृत वर्ग से संबंधित हैं। What should be the right answer? Correct answer is option number A, area A where residents of a community have moved in following fears for their lives. याद रखना घेटोआइजेशन का मतलब ही हो गया कि जहां पर एक समुदाय के लोग, एक साथ रहने लगे और ऐसी बस्तियां जो है एक साथ रहने लगे, आपस में एक जगह पे कंसंट्रेटेड होकर रहने लगे और बाकी के लोग अगल बगल रहते होंगे, ऐसी कम्युनिटीज, ध्यान से सुनो ये लाइन, घेटवाइजेशन वाली कम्युनिटीज लोकतंत्र के लिए बेहतर नहीं मानी जाती, क्योंकि ये क्या प्रेजेंट करती हैं, घेटवाइजेशन की बस्तियां क्या प्रेजेंट करती हैं या घेटवाइजेशन क्या प्रेजेंट करता है, ये प्रेजेंट करता है कि किसी कंट्री में जो मेजॉरिटी के लोग हैं वो माइनॉरिटी पर ये विश्वास नहीं जता पाए या माइनॉरिटी को ये विश्वास नहीं दिला पाए कि हमारे बीच रहकर भी आप अपने धर्म और संस्कृति को आराम से अपना सकते हैं, चला सकते हैं, आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या हो जाएगा, घेटवाइजेशन का मीनिंग हो जाता है। अगला सवाल देखिए, इन पुरास्थलों को मिलाना है, ठीक, इन पुरास्थलों को मिलाना है। दो लिस्ट दी है, लिस्ट ए और लिस्ट टू। एक तरफ लिखा है कि ज्वार बाजरा मवेशी भेड़ बकरी सुअर, दूसरा लिखा है गेहूं और दलहन, मिट्टी पर खुरों के निशान, चावल जानवरों की हड्डियों के टुकड़े। दूसरी तरफ लिखा है गुफकराल उत्तर प्रदेश, हल्लूर और कोल्डी हवा। बताइएगा क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? Correct answer क्या हो जाएगा? नमस्कार Sampat Sharma ji, what should be the right answer? तो आपको ये तो पता होगा, याद होगा आपको, मिट्टी पर खुरों के निशान कहां से मिले हैं? मिट्टी पर खुरों के निशान कहां से मिले हैं? महागड़ा से। इस पर आपने दो दो तीन तीन बार सवाल किया हुआ है, किया है ना। चावल के एविडेंस आपको कहां से मिलते हैं? कोल्डी हवा से। चावल के एविडेंस कोल्डी हवा के साथ साथ महागड़ा से भी मिले हैं, पर मिट्टी पर मवेशियों के खुरों के निशान, हूफ मार्किंग जो मिली है वो आपको केवल कहां से मिली है? महागड़ा से। इसका मतलब जैसे ही आप सी का टू और डी का फोर करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा ऑप्शन नंबर ए मिल जाएगा ना, मिल जाएगा ना। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, तो ज्वार बाजरा भेड़ बकरी सुअर, इनके एविडेंस हमें हल्लूर से मिलते हैं। भाई मैंने आपको सवाल कराया हुआ है, ज्वार बाजरा जो मिलेट है इसका एविडेंस कहां से मिलता है? हल्लूर से। मैंने आपको मैचिंग में क्वेश्चन करा रखा है। गेहूं और दलहन जो है वो कहां से मिल रहा है आपको? गुफकराल से मिल रहा है। गुफकराल को याद रखिएगा, यहां से बर्तन भी मिले हैं, यहां से बर्तन भी मिले हैं। गुफकराल का मतलब होता है पॉटर्स केव। क्या मतलब होता है? पॉटर्स केव, यानी कुम्हार की गुफा। कुम्हार की गुफा भी मीनिंग होता है इसका। ठीक है, अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल पर वयस्क लोगों को प्रायः गड्ढे में सीधा लिटाकर दफनाया जाता था और उनका सिर उत्तर की ओर होता था? क्या हो जाएगा जवाब? क्या हो जाएगा जवाब?
What should be the right answer? हाँ बेटा, बीपीएससी वाले को लेनी है बेटा क्लास। ये लगातार ये बात कह रहा हूं कि जो बच्चे बीपीएससी में वन टू फिफ्थ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बीपीएससी वालों के लिए 15 अगस्त के बाद लास्ट का जो आपका 10 दिन बचेगा उसमें मैं दो-दो घंटे की मैराथन आप लोगों की लूंगा क्लास। आप घबराइए मत बीपीएससी वालों, लेकिन ये वाली तो देखो 70% पेपर तुम्हारा इसी सीरीज से सॉल्व हो जाएगा। यकीन मानो, समझा करो जब कुछ बताते हैं तो, नहीं तो फिर पेपर के बाद बोलोगे सर आपकी बात मान लिए होते तो, काश आप हमको पहले मिल गए होते, पहले सुन लिए होते आपकी बात। <clears throat> बताइएगा क्या हो जाएगा जवाब? इनाम गांव से, बिल्कुल ठीक है। हालांकि देखो इनाम गांव वैसे तो मेगालिथिक पीरियड है, वैसे तो ये मेगालिथिक पीरियड है, लेकिन यहां पर क्या कह दिया कि सिर उत्तर की तरफ है, तो ये वाली बात केवल इनाम गांव से हो रही है, बाकी जगहों से नहीं हो रही है। ठीक, अगला सवाल देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। एक तरफ जनजातियां दी हुई हैं और दूसरी तरफ उनकी जगह दी हुई है, लिस्ट वन और लिस्ट टू। क्या लिखा है? खोखर जनजाति, लंगा और अरगुन जनजाति, बलोच और गद्दी। ठीक, बलोच और गद्दी समुदाय, मैंने आपको इस तरह का सवाल कराया हुआ है। दूसरी तरफ लिखा है मुल्तान और सिंध, पश्चिमी हिमालय, पंजाब, उत्तर पश्चिम। क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer बताइए। तो गद्दी समुदाय कहां है, खोखर समुदाय कहां है, बलोच, लंगाह और अरघुन ये कहां है? अच्छा, खोखर आपको पता है ना कहां है? पंजाब में, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जितने लोगों ने दिया। खोखर कहां है बेटा? पंजाब में। लंगाह और अरघुन जो है ये कहां है आपके? मुल्तान और सिंध, इस पर मैंने आपको सवाल भी करा रखा है। ठीक है, बलोच नाम की जो जनजाति है वो आपके उत्तर पश्चिम में मिलेगी, बलूचिस्तान के नाम से वहां पे प्रदेश है। और गद्दी समुदाय आपको कहाँ मिलेगा? हिमाचल में। और हिमाचल हिमाचल जो है वो कहाँ एरिया है? पश्चिमी हिमालय में, वेस्टर्न हिमालय में। ठीक है, अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किसने काश्तकार का चाबुक लिखा? यह भी सवाल आप कर चुके हो NCERT फिल्टर में, बताओ जरा, तो बताइए, जवाब दीजिए। गद्दी से ही ऑप्शन हो जा रहा बिल्कुल, बताओ जवाब दो। एक बार सेशन को शेयर वेयर कर दो, लाइक कर दिया करो यार, मैं बोलता नहीं तो तुम लोग करते भी नहीं हो, हैं। चलो, निम्नलिखित में से किसने काश्तकार का चाबुक नाम की रचना लिखी? Keshav Chandra Sen, Henry Vivian Derozio, Pandita Ramabai और Jyotirao Phule. Correct answer is Jyotirao Phule. ठीक, अब ये सब सवाल आपको गलत नहीं करना चाहिए। ज्योतिराव फूले की एक और रचना है जिसका नाम है गुलामगिरी। गुलामगिरी वो रचना है जिसको उन्होंने 1873 में लिखा था और ये रचना क्या थी? अमेरिकी गृहयुद्ध से प्रभावित थी। अमेरिकी गृहयुद्ध से क्या थी? इंस्पायर्ड थी। अमेरिकी गृहयुद्ध से क्या थी?
प्रेरित होकर उन्होंने ये बात लिखी थी कि जिस तरह अमेरिका में अश्वेत गुलामों ने अपनी आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी, इसी तरह की बात भारत में शूद्रों को करना होगा अगर वो अपनी स्थिति सही करना चाहते हैं तो। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, तो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में कौन सा कथन पर्यावरण की सही व्याख्या करता है? किसी सजीव के चारों ओर का स्थान, वस्तुएं और प्रकृति, ये होती हैं पर्यावरण पे। पृथ्वी पर केवल मानवीय क्रियाकलाप पर्यावरण के अंदर आएगा। पृथ्वी पर जैविक और अजैविक दोनों परिस्थितियां पर्यावरण के अंदर आएंगी। और फिर कह रहा है मानवकृत सभी दृश्य प्रपंच और घटनाएं भी क्या होंगी, पर्यावरण के अंदर आएंगी। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है, बी, सी और डी। बताइएगा। पृथ्वी पर केवल मानवीय क्रियाकलाप, ये तो यहीं से निकल आएगा, केवल हटा दो तो बी हटाओगे तो यहां भी बी हट जाएगा, यहां भी बी हट जाएगा, यहां भी बी हट जाएगा। Answer to this question is A, C और डी, यानी पर्यावरण प्राकृतिक और मानवीय क्रियाकलाप हैं। मानव का प्रकृति के साथ क्रियाकलाप है। पर्यावरण हमारे चारों ओर का एक स्थान है जो हमें घेरे रहता है, जिसमें वस्तुएं और प्रकृति सब आती हैं। इस पे बायोटिक और अबायोटिक, कल ही आपने सवाल किया था, बायोटिक और अबायोटिक दोनों शामिल होते हैं और इसमें मानवकृत और प्राकृत सभी चीजें इसके अंदर क्या हो जाती हैं, शामिल हो जाती हैं। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। दी गई सूचना या विशेषता के आधार पर पृथ्वी के ताप कटिबंध को पहचानना है। दी गई सूचना या विशेषता के आधार पर पृथ्वी के ताप कटिबंध को आपको पहचानना है। आपको हीट जोन बताना है कि किस हीट जोन की बात हो रही है, शीत कटिबंध की, उष्ण कटिबंध की, टेम्परेट जोन की या फिर गर्म कटिबंध की। तो कह रहा है एरियाज आर वेरी कोल्ड, तो यानी टेम्परेचर क्या होता है, कम होता है। दूसरा कह रहा है क्षितिज से ऊपर सूर्य का उदय नहीं हो पाता, यानी एक सर्टेन टाइम पीरियड तक ही आपको वहां पर सनलाइट मिलती होगी। और फिर कह रहा है कि उत्तरी ध्रुव वृत्त और उत्तरी ध्रुव के मध्य का क्षेत्र और दक्षिणी ध्रुव वृत्त तथा दक्षिणी ध्रुव के मध्य का क्षेत्र, यहां पर यह पाया जाता है। और फिर कह रहा है किरणें टेढ़ी पड़ती हैं तो कम गर्मी मिलती है। कहां होगा ये, कहां होंगी ये चारों चीजें, बताओ। अरे टेम्परेट जोन वालों, गजब गजब काम कर रहे हो यार तुम लोग। इसको खींचो, यहां क्या कह रहा है, उत्तरी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव के मध्य का क्षेत्र, उत्तरी ध्रुववृत्त और उत्तरी ध्रुव के मध्य का क्षेत्र है ये वाला, और यहीं पर यहां पर ये वाला बता रहा है। इस जोन की बात हो रही है तो एक बात बताओ, ये और ये तो कभी आएगा ही नहीं और गर्म कटिबंध हो नहीं सकता क्योंकि कह रहा है टेम्परेचर बहुत ही कम है। तो answer to this question is frigid zone, शीत कटिबंध की बात कर रहा है। ठीक, फिर क्यों गलत कर रहे हो इस तरह का सवाल? देखो अभी भी किसी ने बी जवाब दिया है। ठीक है, क्लियर है भाई?
चलिए अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में कौन से मुद्दों के लिए वयोवृद्ध गांधीवादी पोट्टी श्रीरामालू की मृत्यु हुई थी? हालांकि अब ये चैप्टर आपकी, आपके syllabus से हटा दिया गया है, पर मैंने इसलिए ये सवाल ले लिया कि मान लो कहीं आ जाए तो ये ना लगे कि यार ये तो हम पढ़े ही नहीं, ये तो हम सुने ही नहीं। ठीक, पोट्टी श्रीरामालू जो है इनकी मृत्यु क्या है? वो साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे, भारत के विभाजन का विरोध कर रहे थे, तेलुगु भाषियों के लिए अलग राज्य की मांग कर रहे थे और निचली जातियों के लिए मंदिर प्रवेश की मांग कर रहे थे। बताइए। तो option number C is the right answer. Telugu भाषियों के लिए मांग कर रहे थे, आमरण अनशन पर बैठ गए थे और अट्ठावन दिनों के आमरण अनशन के बाद जब इनकी मृत्यु हो गई तो आंध्र में बहुत ज़्यादा दंगे फसाद हो गए और फिर नतीजा ये हुआ कि एक अलग राज्य बना जो कि भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य था, जिसे उस समय के तमिलनाडु से अलग कर कर तेलुगु भाषी लोगियों लोगों के लिए क्या किया गया, एक अलग राज्य बनाया गया। तो पहला राज्य भी था ये जो भाषाई आधार पर क्या बना था, राज्य बना था। अगला सवाल देखिएगा, कह रहा प्राकृतिक वनस्पति और उसके लिए आवश्यक वर्षा की स्थिति, ये बतानी है आपको। प्राकृतिक वनस्पति और उसके लिए वर्षा की स्थिति ये बताना है आपको, ठीक है। वॉइस कट रही है, अच्छा जी, अब बताओ, अब ठीक है, अब ठीक है। 18 नंबर क्वेश्चन समझ नहीं आया, बहुत सही शेर। यहां पर चार कंडीशन दी है कि इस वाले क्षेत्र में अत्यधिक जो है वो क्या पड़ती है, सर्दी पड़ती है, यानी टेम्परेचर कम होता है। यहां पर क्षितिज से ऊपर सूर्य का उदय नहीं हो पाता, इसका मतलब यहां पर खोपड़ी के ऊपर सूर्य कभी टनटना नहीं पाता है, ठीक। बाकी जगहों पे दिन में एक बार सूरज जो है सर के एकदम ऊपर होता है, जब आपकी परछाई नहीं बनती, सबसे ज़्यादा टेम्परेचर होता है उस समय, यहाँ वो नहीं हो पाता। फिर कह रहा है ये कहाँ है, तो उत्तरी ध्रुववृत्त और उत्तरी ध्रुव के मध्य का क्षेत्र है। और फिर कह रहा है कि इंग्लिश में देखो ना यार, आर्कटिक सर्कल और नॉर्थ पोल के बीच का है और अंटार्कटिक सर्कल, तो ये कौन सी लाइन है, अंटार्कटिक सर्कल है 66 एंड हाफ डिग्री, ये है आर्कटिक सर्कल 66 एंड हाफ, इसके बीच का क्षेत्र है। और फिर चौथा कह रहा है कि यहां पे सूर्य की किरणें टेढ़ी पड़ती हैं। कल भी सवाल कराया था कि आपतन ज्यादा नहीं मिलेगा, इंसोलेशन ज्यादा नहीं मिलेगा, इसलिए यहां पर टेम्परेचर बहुत ज्यादा नहीं होता है। तो ये किस जोन की बात हो रही है, तो बीच में या ये वाला जो जोन होता है ये उष्ण कटिबंध हो गया, उससे ऊपर वाला उपोष्ण हो गया, इस तरह से करके ये कौन से कटिबंध की बात हो रही है, शीत कटिबंध की बात हो रही है, ठीक, यही सवाल था। अब इसमें बताइए, फॉरेस्ट, घास स्थल, कांटेदार झाड़ियां, कह रहा मध्य वर्षा, न्यूनतम वर्षा और अधिकतम वर्षा। वन कहां होंगे, वन कहां होंगे? वन वहां होंगे जहां पर अत्यधिक वर्षा होगी, होगी ना। जब वर्षा कम होती जाएगी तो घास स्थल होंगे, उगेंगे पेड़ जरूर लेकिन पेड़ नहीं बन पाएंगे, और पेड़ नहीं बन पाएंगे तो क्या बन जाएंगे? घास बन जाएंगे। और फिर कह रहा है कांटेदार झाड़ियां जहां पर क्या होगा, कांटेदार झाड़ियां जहां पर क्या होगा, तो वर्षा हो जाएगी किसमें? अत्यधिक वर्षा में, ग्रासलैंड हो जाएगी मध्य में, और कांटेदार झाड़ियां किसमें हो जाएंगी? न्यूनतम वर्षा में। तो ए का थ्री हो गया, बी का वन हो गया और डी का टू हो गया। तीन एक दो, option number A is the right answer, A is the right answer. और अगर आपको याद हो, मैंने आपको बताया था कि वर्षा की एक आदत होती है। क्या आदत होती है रेन की? अगर हम कॉन्टिनेंट्स की बात करें तो ईस्टर्न पार्ट में रेनफॉल क्या होता है? बहुत अधिक होता है। मिड पार्ट में रेनफॉल क्या होता है? कम होता चला जाता है, और इधर आते आते रेनफॉल बिल्कुल क्या हो जाता है? कम हो जाता है। इसलिए यहां पर आप ज़्यादातर वन देखेंगे, यहां आप ज़्यादातर घास देखेंगे, और यहां आप ज़्यादातर क्या देखेंगे? मरुस्थल। किसी देश में, किसी कॉन्टिनेंट में आप उठाकर देख लीजिए, आपको ज़्यादातर वन ईस्टर्न पार्ट में ही देखने को मिलते हैं। ठीक है, अगला सवाल देखो, इनमें से पौधों द्वारा प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस के दौरान कौन सी गैस का उत्पादन होता है? कौन सी गैस का उत्पादन होता है? तो फोटोसिंथेसिस के दौरान क्या निकलता है भाई? Option number C is the right answer, oxygen. Option number C is the right answer, oxygen. अरे उत्पादन पूछ रहा है भाई, फोटोसिंथेसिस में क्या उत्पादन होता है? तो प्रकाश संश्लेषण से वो क्या करते हैं, कौन सी गैस निकालते हैं? ऑक्सीजन निकालते हैं ना। खाना बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड, सनलाइट, ये सब उत्पादन किसका होता है? ऑक्सीजन का होता है। ठीक है, अगला सवाल देखिएगा क्या कह रहा है, स्टेटमेंट ए और स्टेटमेंट बी। आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर घटती जाती है। जैसे जैसे हम अक्षांश से ध्रुवों की ओर बढ़ते जाते हैं, इंसोलेशन क्या होता है? घटता चला जाता है। इनकमिंग सोलर रेडिएशन घटता चला जाता है जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते हो। फिर कह रहा आते हुए सूर्यातप द्वारा ताप का वितरण प्रभावित नहीं होता, यानी इंसोलेशन ताप को प्रभावित नहीं करता। ठीक, क्या हो जाएगा जवाब?
तो इंसुलेशन ताप को प्रभावित करता है भाई, ठीक है, तो बी वाला गलत हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा ए सही है और बी क्या है, असत्य है। बिल्कुल ठीक है, शाबाश। अगला सवाल देखो, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद हिरासत निरोधक कानून के अंतर्गत गिरफ्तार या हिरासत में लिए गए व्यक्ति को सुरक्षा प्रदान करता है? प्रिवेंशन डिटेंशन लॉ करता है, उसको सुरक्षा प्रदान करता है। 17, 21, 22, 25, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे हम बंदी व्यक्तियों का अधिकार भी कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, बंदी व्यक्तियों का अधिकार भी कहा जाता है, प्रिजनर्स राइट भी कहा जाता है। कौन सा आर्टिकल होता है ये? आर्टिकल नंबर सी 22, 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना 24 आवर्स में, ठीक। जब तक वो लॉकअप में होगा या पुलिस हिरासत में होगा या पुलिस स्टेशन में होगा, उसको मारा पीटा नहीं जाएगा, कोई फिजिकल असॉल्ट नहीं होगा, उसको उकसाया नहीं जाएगा कि वो खुद के खिलाफ गवाही दे। अगर उसने कोई बयान दे भी दिया है तो वो एविडेंस नहीं माना जाएगा, ठीक। और 15 वर्ष से कम के किसी बच्चे को या फिर किसी महिला को केवल क्वेश्चनिंग के लिए थाने नहीं बुलाया जाएगा, ठीक है भाई। अगला सवाल देखते हैं, एक आदर्श लोकतंत्र में वास्तविक शक्ति का स्रोत क्या है? एक आदर्श लोकतंत्र में वास्तविक शक्ति का स्रोत क्या है? संसद, न्यायपालिका, जनता, अभिजात वर्ग। अब अगर तुमने जल्दी की तो तुम गलत करोगे इसको, बताओ। ऑप्शन नंबर सी पीपल, बिल्कुल सही है, ठीक। मैंने क्या बताया था, लोकतंत्र की सर्वोच्च शक्ति, लोकतंत्र की सर्वोच्च शक्ति किसमें होती है? लोकतंत्र की सर्वोच्च शक्ति किसमें होती है? जनता में, ठीक। और कानून बनाने की सर्वोच्च शक्ति या कानून बनाने की सर्वोच्च संस्था, सर्वोच्च संस्था कौन है? संसद, ठीक। न्यायपालिका संविधान की व्याख्या पर सबसे बड़ी शक्ति किसके पास है? न्यायपालिका के पास है। ये तीनों सवाल है, अक्सर बार बार कंफ्यूज हो जाते हैं लोग, तो तीन सवाल है, तीन में से कोई भी पूछ दिया जाएगा। अगला सवाल देखो, निम्नलिखित में कौन सा ग्राम पंचायत के सचिव की नियुक्ति करता है? पंचायत समिति, जिला परिषद, सरपंच, सरकार। कौन सा ग्राम पंचायत के सचिव की नियुक्ति करता है। कौन करता है ग्राम पंचायत के सचिव की नियुक्ति, बताइए? ग्राम पंचायत के सचिव की नियुक्ति कौन करता है? तो आपको पता है जब हम बात करते हैं ग्राम पंचायत की, इसको तो बहुत बढ़िया से आप लोगों को समझा रखा है। ग्राम पंचायत में हर वार्ड से एक तो पूरे ग्राम पंचायत का एक सरपंच होता है और हर वार्ड से क्या चुना जाता है, वार्ड पंच चुना जाता है। ये दोनों मिलकर ग्राम पंचायत का गठन करते हैं पांच साल के लिए। अब इनके कार्यों की देखरेख करने के लिए, ऑब्जर्वेशन करने के लिए सरकार का एक आदमी यहां पर होना चाहिए। तो सरकार एक आदमी ग्राम पंचायत में भेजती है जिसको हम क्या कहते हैं, ग्राम सचिव कहते हैं, या फिर इसे हम पंचायत सचिव भी कहते हैं। ठीक, तो जीतू भैया कहां से आए थे? एग्जाम पास करके आए थे, सरकार के द्वारा अपॉइंट हुए थे। ठीक, याद रखिएगा, पंचायत सचिव की क्या होती है, नियुक्ति, और इन दोनों का क्या होता है, निर्वाचन। ये दोनों इलेक्ट होते हैं और ये क्या होता है, अपॉइंट होता है। ठीक, क्या होता है ये, अपॉइंट होता है। ठीक है, अगला सवाल, अनेकता में एकता का विचार किसने दिया? अब ये मत गलत करना यार, ये मत गलत करना भाई। अनेकता में एकता का विचार किसने दिया, बताओ? अनेकता में एकता का विचार किसके द्वारा दिया गया था? ठीक है, ठीक है, देखो 26 का ए दे रहे हैं। यूनिटी इन डाइवर्सिटी का विचार कौन देगा? जवाहरलाल नेहरू, अपनी किताब भारत एक खोज, डिस्कवरी ऑफ इंडिया में उन्होंने भारत को डिस्क्राइब करते हुए ये क्वाइन किया था इस फ्रेज को। ठीक है, उन्होंने कहा था कि भारतीय एकता, ये भी सुन लो, भारतीय एकता कोई बाहर से थोपी गई वस्तु नहीं है, बल्कि dash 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 dash. तो ये अगर स्टेटमेंट आ जाए तो भी याद रखना ये स्टेटमेंट किसका है, जवाहरलाल नेहरू का। अगला सवाल देखिएगा, सरकार की एक ऐसी व्यवस्था जिसमें अधिकारों या शक्तियों का केंद्रीय प्राधिकरण और विभिन्न संगठक इकाइयों के बीच विभाजित किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? अ सिस्टम, ठीक, a system of government in which power is divided between a central authority and various institution. लोकतांत्रिक राज्य कहते हैं, संघीय राज्य कहते हैं, एकात्मक कहते हैं या फिर साम्यवादी कहते हैं। क्या कहते हैं? तो संघीय राज्य कहते हैं, क्योंकि आपने पढ़ा है कि संघीय राज्य में जैसे हमारा राज्य है, हमारे यहाँ संविधान है, संविधान में क्या करता है, शक्तियों का विभाजन करता है। बता चुका हूं ये बात, कई बार बता चुका हूं। और शक्तियों का विभाजन जब करता है तो क्या करता है, शक्तियों का विभाजन ये लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। और उसी तरह से सरकार चलाने के लिए सेंट्रल और स्टेट के बीच में भी क्या करता है, ये विषय का बंटवारा कर देता है, जिसके लिए हमारे यहां लिस्ट बनाई गई है ना, सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। अगला सवाल देखो, अगर एक स्कूल त्योहार मनाता है तो निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति विविधता के जश्न को दर्शाएगी? किसी स्कूल में एक त्योहार हो रहा है तो इनमें से वो कौन सी सिचुएशन है जहां आपको डाइवर्सिटी दिख रही है? ठीक, हरियाणा के स्कूल में रक्षाबंधन मनाना, मध्य प्रदेश के स्कूल में ओणम का त्योहार मनाना, तमिलनाडु के स्कूल में पोंगल मनाना और उत्तर प्रदेश के स्कूल में होली मनाना। कहां पर आपको यह दिख रहा है अंतर? Sir please take one marathon class on polity and geography. बेटा जाके ना इस सेशन को अभी से क्या कर दो, यहां पे लाइक मारो और यहां पे नोटिफिकेशन ऑन कर लो। संडे को शाम को छह बजे से पॉलिटी का कंप्लीट रिवीजन होगा बच्चा, ठीक है। चलो क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ठीक है। ओणम वैसे कहां मनाया जाता है? केरल में, पर हम इसे कहां मना रहे हैं? मध्य प्रदेश में। यह क्या दर्शाता है? विविधता को दर्शाता है। साउथ का त्योहार है, बिल्कुल मध्य भारत में मनाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश नॉर्थ में होली वैसे भी अच्छी मनाई जाती है, ठीक। तमिलनाडु पोंगल तमिलनाडु का त्योहार है, वहां मनाया जा रहा है। और फिर कह रहा है हरियाणा के स्कूल में रक्षाबंधन मनाना, तो ये भी उतना डाइवर्सिफाइड चीज़ नहीं है क्योंकि रक्षाबंधन उत्तर भारत के राज्यों में काफ़ी मनाया जाता है। पर मध्य प्रदेश का कोई स्कूल अगर ओणम का त्यौहार सेलिब्रेट कर रहा है तो ये कहीं ना कहीं हमारी डाइवर्सिटी को क्या करता है, दिखाता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, कृषि का प्रकार है, सुमेल करना है आपको, ठीक, सुमेलित करनी है। सब्सटेंस एग्रीकल्चर इंटेंसिव वाली गहन निर्वाह कृषि, कल ही पढ़ाए हैं आपको। प्लांटेशन बागान कृषि, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर स्थानांतरी कृषि या स्लैश एंड बर्न भी बोलते हैं, और कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग वाणिज्यिक अनाज कृषि। उधर लिखा है ब्राजील में कॉफी, शीतोष्ण घास स्थल, मानसूनी क्षेत्र और उष्णकटिबंधीय अफ्रीका। बताओ थोड़ा सा सोच के सोच के जवाब देना। क्या होगा ऑप्शन? देखो, शिफ्टिंग एग्रीकल्चर क्या बताया था? जहां पर घने वन होंगे, जहां पर घने वन होंगे वहां पर काटा जाएगा पेड़ों को, जलाया जाएगा, राख में फिर क्या होगा? खेती होगी, क्योंकि राख में पोटाश की मात्रा अधिक होती है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? Slash and burn. तो दुनिया में जहां भी घने वन हैं वहां पर यह खेती होगी और इसमें कॉफी नहीं हो सकती। तो दुनिया में घने जंगल ब्राजील के अलावा और कहां मिलेंगे आपको? तो अफ्रीकन कंटिनेंट में मिलेंगे, वो भी ट्रॉपिकल अफ्रीका में, क्योंकि यहां भी घने वन हैं। इसका मतलब सी का क्या हो जाएगा? फोर। और सी का फोर आपको एक ही जगह दिख रहा होगा, कहां दिख रहा होगा? ऑप्शन नंबर बी में। ठीक। गहन निर्वाह किसी इंटेंसिव क्या बताया था? जहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होगी? अधिक। पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होगी? अधिक होगी। जहां पर एक बा एक साल में आप कई सारी फसल उगाते होंगे, हार्ड लेबर चाहिए, सिंचाई के साधन उतने होते नहीं, तो ज्यादातर क्या होता है, मानसूनी प्रदेशों पर निर्भर रहना पड़ता है। ठीक है। प्लांटेशन जहां पर एक फसल उगाई जाती है, एक ही फसल की खेती होती है और बड़े-बड़े उसके क्या होते हैं, बागान होते हैं, कॉफी, चाय, ये सब क्या है, प्लांटेशन है। ठीक। और कमर्शियल ग्रेन फार्मिंग जहां पर हम क्या करते हैं, कमर्शियल ग्रेन के लिए, कमर्शियल, कमर्शियल उद्देश्य के लिए अनाज उगाते हैं, वो शीतोष्ण घास स्थल। यहां पर बात किसकी हो रही है, प्रेयरी की हो रही है, जहां पर गेहूं बहुत उगाया जाता है, संयुक्त राज्य अमेरिका की बात हो रही है। तो option number B is the right answer. Okay, अगला सवाल देखो, जब एक समुदाय को सामाजिक और आर्थिक विकास के किनारे पर रहने के लिए ढकेल दिया जाता है तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं इस प्रोसेस को? मार्जिनलाइजेशन। देखो तुम लोग खुद नोटिस कर रहे होगे, जो सीधे सीधे सवाल पूछ रहे हैं उनकी तो तुम लोग ऑन स्पॉट क्या कर दे रहे हो, उनका बैंड बजा दे रहे हो, है ना। तुम फंस कहां रहे हो, जहां पर थोड़ा सा भी टेक्निकल बनाया जा रहा है सवाल को, लेकिन उसमें भी अगर तुम सवाल ध्यान से पढ़ोगे तो तुम ऑप्शन से समझ जाओगे कि क्या आंसर होना चाहिए। ठीक, इसीलिए कह रहा हूं कि इस अप्रोच के साथ पेपर को सॉल्व करना। ठीक है, चलो अगला सवाल देखो, किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय में पश्चिम बंगाल को आदेश दिया कि हाकिम शेख को स्वास्थ्य का अधिकार के अंतर्गत मुआवजा दिया जाए। यानी हाकिम शेख की घटना जो है वो सीधी सीधी बात है, हाकिम शेख की घटना कौन से अनुच्छेद से जुड़ी है, अंडर विच आर्टिकल, कौन से आर्टिकल? 14, 21, 25, 32। क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? What should be the right answer? बिल्कुल ठीक है, आर्टिकल 21, आर्टिकल 21। और अगर पूछा जाए कि किस केस में स्वास्थ्य के अधिकार को जीवन के अधिकार का हिस्सा मान लिया गया, जीवन के अधिकार का हिस्सा मान लिया गया, तो हाकिम शेख की जो घटना है वो कौन से केस से जुड़ी हुई है? केस का नाम था पश्चिम बंग खेत मजदूर समिति वर्सेस बनाम West Bengal state, West Bengal state, इनसे जुड़ी हुई है। क्लियर है भाई? चलिए अगला सवाल। 7वीं शताब्दी में बड़े-बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदारों ने धन और शक्ति प्राप्त कर अपने को क्या घोषित करना शुरू कर दिया था? महासामंत कहना शुरू कर दिया था, राजराज देव कहना शुरू कर दिया था, दक्षिणापथ कहना शुरू कर दिया था, या अश्वघोष कहना शुरू कर दिया था? बताइएगा। तो महासामंत कहना शुरू कर दिया था। दक्षिणापथ अपने आप को कौन, दक्षिणापथ के स्वामी अपने आप को कौन बोलेगा? दक्षिणापथ के स्वामी खुद को कौन कहेगा? ये कहा था सातवाहन ने, सातवाहन राजवंश ने। ठीक, राजराजदेव चोल वंश का राजा है, चोल वंश का राजा है और इसने बृहदेश्वर मंदिर बनवाया था। क्या बनवाया था? बृहदेश्वर मंदिर बनवाया था। अश्वघोष कनिष्क के दरबार में था और इसने बुद्ध चरित नाम की क्या लिखी थी? किताब लिखी थी, जो क्या है? बुद्ध की जीवनी। मैंने आपको बताया था जहां भी चरित वर्ड लगा रहे, जहां भी चरित वर्ड लगा रहे समझ लेना वो क्या होगी? बायोग्राफी। जहां भी चरित वर्ड लगा रहेगा समझ लेना वो क्या होगी? बायोग्राफी। अगला सवाल देखो, प्रारंभिक मध्यकालीन समय में दक्षिण भारत में सैनिक अभियान डैश के समय में हुआ। किसके शासनकाल में दक्षिण भारत में सैन्य अभियान होने लगे थे? बताइए। सर पीडीएफ क्यों नहीं दे रहे आप टेलीग्राम पे? अरे हद हो गई यार, सारी की सारी पीडीएफ है वहां पे, गजब हाल कर रहे हो।
प्रारंभिक मध्यकालीन समय में दक्षिण भारत में सैनिक अभियान के समय हुआ। SST by Sunny sir को सर्च में डालो और एकदम यूट्यूब से लेके दुनिया भर में जहां जहां सर्च है सब जगह ये नाम फैला दो। <laughs> बताओ। तो अलाउद्दीन खिलजी के समय, अलाउद्दीन खिलजी के समय, बिल्कुल ठीक। अगला सवाल देखो क्या है, निम्नलिखित हड़प्पा कालीन नगरों में से गुजरात में कौन स्थित है? धौलावीरा, मेहरगढ़, कोल्डी हवा, राखीगढ़ी, लोथल, कोल्डी हवा, धौलावीरा, लोथल। गुजरात में क्या है बताओ? उड़ा दो यार ये सब सवाल, उड़ा दो ये सब सवाल, बताओ कौन सा स्थित है? धौलावीरा और लोथल। धौलावीरा से क्या क्या मिलता है? एक तो तीन भाग में बटा हुआ है, तीन भागों में विभाजन, एक तो क्या है तीन भागों में विभाजन। दूसरा यहां से क्या मिलता है? स्टेडियम। और क्या मिला है? साइन बोर्ड, पत्थर में लकड़ी जड़ा हुआ एक अवशेष मिला है। और क्या मिला यहां से? जलाशय मिला है, रिजर्वायर मिला है। यहां पर खेती वेती का बढ़िया सीन रहा होगा। लोथल जो है यहां से क्या मिलता है? डॉकयार्ड, डॉकयार्ड और मनके बनाने का कारखाना, मनके बनाने का कारखाना, मनके बनाने का कारखाना मिलता है, बीड फैक्ट्री मिलती है। अगला सवाल देखिए, 18वीं सदी में भारतीय रेशम के संदर्भ में ए बी सी कथनों पर विचार करिए। कहां विचार करना है? 18वीं सदी में, ठीक, एटीन सेंचुरी में भारतीय रेशम में क्या हो रहा था? पहला है भारतीय रेशम की यूरोप के बाजारों में भारी मांग थी। दूसरा है भारतीय रेशम की अच्छी गुणवत्ता सबको आकर्षित करती थी और भारत का इससे निर्यात बढ़ गया। तीसरा है भारतीय रेशम उत्पादक इस व्यापार से अच्छी कमाई करते थे। बताइए क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? 18वीं सदी का मतलब क्या हो गया? 18वीं सदी का मतलब हो गया, बात हो रही है 1700 से लेकर 1800 के बीच में, 1800 के बीच में क्या हो जाएगा आंसर? इसका मतलब यह है कि इस दौर में पहले तो मुगल एम्पायर धीरे-धीरे वीक हो रहा था और ईस्ट इंडिया कंपनी अपना कंट्रोल बढ़ा रही थी, और कंपनी यहां पर क्या करने आई थी? प्रॉफिट गेन करने आई थी। क्या कंपनी अपने रहते हुए किसी दूसरे का प्रॉफिट देने देगी? क्या यह पॉसिबल लग रहा है आपको? कंपनी होते हुए कोई व्यापारी अच्छा कमा पाएगा?
कंपनी ने तो यहां की हालत धीरे धीरे क्या कर दी कि बुनकर केवल कच्चा माल तैयार कर रहे हैं बस। तो सी वाला तो हो ही नहीं सकता, और अगर सी वाला नहीं हो सकता तो कुछ नहीं हो सकता। आंसर अपने आप चीख चीख के कहेगा कि मैं सही हूं, मुझे क्या कर दो, टिक कर दो। ठीक है, चलो अगला देखो, नेक्स्ट क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों में से औपनिवेशिक काल में जाति सुधारों के संदर्भ में सही है। औपनिवेशिक काल में जाति सुधारों के संदर्भ में सही है। कॉलोनियल पीरियड में, अंग्रेजों के टाइम पीरियड में कह रहा है कि प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में बंगाल में हुई। दूसरा कह रहा है हेनरी विवियन डेरोजियो ब्रह्म समाज के मुख्य अग्रणी थे। तीसरा कह रहा है सिंह सभाओं ने सिख धर्म को जातीय भेदभाव से मुक्त करने का काम किया। और फिर कह रहा है पेरियार ने वैदिक शास्त्रों से उद्धरण करते हुए जाति विभाजनों के विरुद्ध दलील दी या उसका पक्ष रखा। बताइए क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि यह बंगाल में नहीं हुई थी, बॉम्बे में हुई थी प्रार्थना समाज की स्थापना। हेनरी डेरोजियो ब्रह्म समाज के नहीं थे, इन्होंने क्या चलाया था, यंग बंगाल आंदोलन चलाया था, यंग बंगाल मूवमेंट चलाया था, पढ़ भी चुके हो आप इसको, ठीक है। और पेरियार कह रहे हैं वैदिक शास्त्रों से उद्धरण करते हुए, नहीं, इन्होंने वैदिक शास्त्रों की आलोचना की थी और बोला था कि बहुत सारे ग्रंथ जो है वो इस तरह से लिखे गए हैं कि आ, महिलाओं की और शूद्रों की स्थिति एक जैसी हो, ठीक। तो सिंह सभा 1873 में आपके अमृतसर से शुरू होती है और फिर उसके बाद बाकी जगह फैल जाती है। निम्नलिखित व्यक्तियों में से किन्होंने 19वीं सदी में विधवा विवाह के समर्थन में सार्थक भूमिका निभाई? गलत मत करना, मुंडा फोड़ दूंगा, बता दे रहा हूं, कई बार बता चुका हूं यह सवाल। राजा राम मोहन राय, हेनरी विवियन डेरोजियो, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, वीरेशलिंगम पंतुलु, विवेकानंद और पेरियार, राजसुंदरी और रुकैया सखावत हुसैन। क्या हो जाएगा जवाब? What should be the right answer? देखो किसी ने सी जवाब दे दिया, बहुत तेजी से चला गया, मैं नाम नहीं देख पाया, किसी ने महानुभाव ने सी जवाब दे दिया, देख रहे हो, ठीक है। Answer to this question is Ishwar Chandra Vidyasagar Bengal में, और विद्यासागर की तर्ज पर मद्रास प्रेसिडेंसी में विधवा पुनर्विवाह के लिए काम करने वाला व्यक्ति वीरेशलिंगम पंतुलु। ये सवाल मैंने आपको कराया भी था अभी इसी वाले सैटरडे को हिस्ट्री के रिवीजन में। अगला सवाल देखिए, असंख्य छोटे पिंड सूर्य का चक्कर लगाते हैं तथा मंगल और बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? बताइए। सन का चक्कर लगाते हैं और दो ग्रहों के बीच में, मार्स और जुपिटर के बीच में पाए जाते हैं। इनको क्या कहा जाता है? इनको क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है इनको? अभी भी देखो कौन है ये बी जवाब दे रहा है, कौन है ये बी जवाब दे रहा है? देखो अभी फिर किसी ने बी जवाब दिया, सरोज कुमार यादव जी, सरोज कुमार यादव जी, ये सब बहुत गलत बात है। क्या कहा जाता है? एस्टेरॉइड्स कहा जाता है, क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। ठीक है, एस्टेरॉइड्स किसी ज़माने में ग्रहों का ही भाग रहे होंगे, मैंने पढ़ाया भी है, फिगर दिखाकर समझाया भी था। और चूंकि ये ग्रहों के भाग रहे होंगे तो इसलिए वो नेचर इनके अंदर भी है कि ये क्या है, सन के अराउंड क्या कर रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं। ठीक, answer to this question is asteroids. अगला सवाल देखिएगा, 39 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों ए बी सी पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, पहला क्या कह रहा है? पहला कह रहा है पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अपने चारों ओर के वायुमंडल को थामे रखता है। The gravitational force of earth holds the atmosphere around it. यहां पर जो जी है वो क्या करता है, अपने चारों ओर के वायुमंडल को पकड़ के रखता है। Atmosphere only consist of few gases, वायुमंडल में केवल कुछ प्रकार की, कई प्रकार की गैसें पाई जाती हैं। फिर सी कह रहा है कि जैव मंडल पृथ्वी का एक संकीर्ण क्षेत्र है जहां केवल स्थल और वायु परस्पर मिलते हैं। तो बायोस्फीयर में क्या मिलता है, तो कह रहा है only land and air interact करते हैं। दूसरा कह रहा है एटमॉस्फेयर में only consist of few gases. सही विकल्प का चयन करना है, केवल ए, केवल बी, केवल सी, ए और सी। क्या हो जाएगा आंसर? तो answer to this question is only A is true. क्यों? क्योंकि ये क्या होता है, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और लिथोस्फीयर, जब तीनों मिलते हैं तब जाकर हमारा क्या बनता है, बायोस्फीयर बनता है। ठीक, दूसरा कह रहा है कई प्रकार की गैसें, नहीं गैसेस भी मिलती हैं, गैसेस के अलावा हमें इसमें धूल कण मिलते हैं, डस्ट पार्टिकल्स मिलते हैं, और इसके अलावा हमें इसमें क्या मिलता है, वायुमंडल में जलवाष्प मिलता है, वायु वाटर वेपर मिलता है। तो answer to this question is only A. और अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा वायुमंडल की परतों का सही अनुक्रम है जिनसे धरती पर उतरने से पहले रॉकेट गुजरेगा? अगर कोई रॉकेट जो है वो क्या कर रहा है, अगर कोई रॉकेट जो है वो धरती पर आ रहा है तो इस धरती पर आते हुए इसके बीच में वायुमंडल की कौन-कौन सी परत आएगी ये बताना है आपको, ऊपर से नीचे की तरफ। तो स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर, एक्सोस्फेयर। फिर क्या कह रहा है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, वायुमंडल, बहिर्मंडल। और फिर कह रहा है एक्सोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, मीजोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर और ट्रोपोस्फेयर। तो ऊपर से नीचे की तरफ क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बिल्कुल ठीक। आगे करना है या रोक दूं? आगे करना है सवाल या रोक दूं? पचास सवाल है, बोलो, दस बचे हैं, करा दूं या रोक दूं? जैसा बोलो वैसा कर देंगे। बस सर ठीक है, अच्छी बात है। चलिए फिर तब यहां से कल किया जाएगा, ठीक है। करा दो, करा दो भाई, करा देने वालों की संख्या ज्यादा है, जिसको जाना है वो चला जाए, बाद में देख लेना, कोई बात नहीं। चलो ये देखो, कह रहा निम्नलिखित कथनों ए बी सी पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। ठीक है, नदी घाटी के निकट मानव बस्तियां पनपने लगी और सभ्यता का विकास हुआ, यानी शुरू में ज्यादातर सभ्यता का विकास नदी घाटियों के इर्द गिर्द हुआ। फिर कह रहा आदर्श बसाव के स्थान के चुनाव में प्राकृतिक दशाओं पर ध्यान नहीं दिया जाता था। और फिर कह रहा शहरों में प्रकीर्ण बस्तियां पाई जाती हैं, स्कैटर्ड सेटलमेंट मिलते हैं सिटीज में। बताइए क्या हो जाएगा आंसर, क्या हो जाएगा आंसर? अब यहां पर कह रहा है कि आदर्श बसाव के स्थान के चुनाव में प्राकृतिक दशाओं पर ध्यान नहीं दिया जाता, यह तो गलत बात है। प्राकृतिक दशाओं पर ध्यान देता है आदमी, किस तरह का टोपोग्राफी है, कैसा सॉइल है, कैसा क्लाइमेट है, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर क्या है, पढ़ा रखा है आपको, तो बी तो गलत हो गया। और यहां कह रहा है शहरों में प्रकीर्ण बस्तियां पाई जाती, स्कैटर सेटलमेंट होता है, यानी अगर कोई सिटी है तो एक सेटलमेंट यहां होगा, दूसरा यहां होगा, तीसरा यहां होगा, चौथा यहां होगा, स्कैटर तो होती नहीं। शहर में तो क्या होती हैं, डेंस होती हैं ना, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत। इसका मतलब answer to this question is केवल एक क्या है, सही है, केवल एक क्या है, सही है, ठीक, only A is true. Clear. अगला सवाल देखो, कौन से खनिजों के उदाहरण हैं जो आपके आसपास पाए जाते हैं या इनमें से जो दिया गया है वो, ग्रेफाइट, नमक, चूना पत्थर, अभ्रक। बताइए इनमें खनिजों के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, इनमें खनिजों के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? तो खनिज के एग्जाम्पल है A B C, B C D, A C D या चारों।
या फिर चारों। क्या हो जाएगा? अरे चारों ही होंगे ना भाई, ग्रेफाइट भी है, खाने में जो हम नमक यूज करते हैं वो भी तो खनिज है, चूना पत्थर भी खनिज है और अभ्रक भी खनिज है, तो चारों क्या हो जाएगा? मिनरल हो जाएंगे, है ना, चारों मिनरल हो जाएंगे। अगला देखो, रोपण कृषि के बारे में बताना है, ठीक, प्लांटेशन के बारे में। चलो बताओ, अभी बता रखा है प्लांटेशन, अभी थोड़ी देर पहले बताया प्लांटेशन। क्या कह रहा है? रोपण कृषि के बारे में ए और बी पर विचार करो, प्लांटेशन के बारे में। Option number, statement number A कह रहा है plantation is a type of mixed farming, रोपण कृषि मिश्रित कृषि का प्रकार है। दूसरा कह रहा है कि रोपण कृषि के मुख्य क्षेत्र विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। बताइए, ट्रॉपिकल रीजन में पाए जाते हैं, ठीक। केवल ए सही, केवल बी सही, दोनों सही या दोनों गलत? क्या हो जाएगा option? What should be the right answer? C वाले कह रहे हैं ए और बी दोनों सही है। अभी यहां पर मैंने थोड़ी देर पहले प्लांटेशन के बारे में एक चीज बताई। क्या बताई प्लांटेशन के बारे में? प्लांटेशन के बारे में मैंने बताई इसमें एक फसल की खेती होती है, जैसे ब्राजील में कॉफी की खेती होती है, प्लांटेशन में किसी एक फसल की खेती होती है। यहां क्या कह रहा है, ठीक, इस सवाल में क्या कहा है? इस सवाल में कहा है कि रोपण कृषि मिश्रित कृषि होती है, यानी कई सारे फसल होते हैं। ये तो सही है ही नहीं। दूसरा वाला सही है कि मुख्य क्षेत्रों में उष्णकटिबंधीय प्रदेश जहां पर बारिश वारिश ठीक ठाक होती है, तो इसका मतलब answer to this question is only B is true, केवल बी क्या है, सही है। ठीक, अगला सवाल, एक विशेष इलाका जहां के रहने वाले सभी मतदाता अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं उसे क्या कहा जाता है? मतदान केंद्र कहा जाता है, वार्ड कहा जाता है, कॉन्स्टिट्यूएंसी कहा जाता है या रीजन कहा जाता है? ए और बी, बी और सी, सी और डी, ए और सी। सॉरी, बताइए, जवाब दीजिए, क्या हो जाएगा? बिल्कुल ठीक है, option number B and C, option number B सही है। भाई वार्ड में भी सारे मतदाता क्या करते हैं, अपने लिए एक प्रतिनिधि चुनते हैं, और चाहे लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी हो या विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी हो, वहां से भी लोग क्या करते हैं, अपने एक प्रतिनिधि को चुनते हैं। कॉन्स्टिट्यूएंसी लेजिस्लेटिव असेंबली की भी हो सकती है, जहां से तुम क्या चुन के भेजते हो, एमएलए।
कॉन्स्टिट्यूएंसी लोकसभा की भी हो सकती है जहां से तुम क्या चुनकर भेजते हो, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और कॉन्स्टिट्यूएंसी वार्ड भी हो सकती है जहां से तुम क्या चुनते हो, पार्षद। या अगर गांव की बात किया जाए तो क्या चुनते हो, पंचायती राज की बात की जाए तो वार्ड पंच चुनते हो, चुनते हो ना भाई, ठीक है। तो answer to this question is B and C. अगला देखो, भारत में कृषि श्रमिकों, निर्माण श्रमिकों को भुगतान हेतु न्यूनतम वेतन कौन तय करता है? न्यूनतम वेतन कौन तय करता है, बताइए, बताइए। न्यूनतम वेतन कौन तय करेगा? ग्राम पंचायत, जिला पंचायत, राज्य सरकार, संघ सरकार। ए बी सी, सी और डी, ए और बी, ए और सी। कौन, किसके हाथ में आपको लगता है यह शक्ति होगी कि किसी श्रमिक के लिए मिनिमम वेजेस तय कर दिए जाएं, न्यूनतम वेतन तय कर दिया जाए, मिनिमम वेजेस, मिनिमम वेज तय किया जाए, किसके हाथ में यह शक्ति होनी चाहिए? तो ऑफ कोर्स किसके हाथ में होनी चाहिए? या तो केंद्र सरकार के हाथ में, या तो राज्य सरकार के हाथ में, या दोनों के हाथ में, यानी सी और डी क्या हो जाएगा सही आंसर। इनका काम क्या है? इनका काम है योजनाओं को लागू करवाना। ये खुद योजनाएं नहीं बनाते हैं ना, इनका काम है योजनाओं को लागू करवाना, ये खुद योजनाएं नहीं बनाते हैं। ठीक, अगला सवाल देखिएगा, किस भाग को भारतीय संविधान की अंतरात्मा कहा जाता है? किस भाग को भारतीय संविधान की अंतरात्मा कहा जाता है, बताइए। मौलिक कर्तव्य को, मौलिक अधिकार को, नीति निर्देशक तत्व को, या फिर पंचायत को? तो answer to this question is option number B, मौलिक अधिकार को। उसमें भी भीमराव अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर ने किसे कहा था? आर्टिकल 32 को बोला था संविधान की आत्मा। अगला सवाल, मैन्युस्क्रिप्ट लैटिन भाषा से प्राप्त हुआ है जिसमें मेन्यू शब्द का क्या अर्थ है? द वर्ड मेन्यू, उसका मीनिंग क्या है? मेन्यू शब्द का मतलब क्या है बताओ? मेन्यू शब्द का मतलब क्या है बताओ? सर मेरा कमेंट नहीं देख, क्या बोलो बेटा यूजर जी बोलो। अब सवाल पढ़ा रहा होता हूं, नहीं ध्यान जाता है कई बार बच्चा, बताइए। तो मेन्यू का मतलब क्या है? Hand written. मेन्यू का मतलब क्या है? हैंड रिटन, हाथ से लिखी गई, हस्तलिखित। इसीलिए पांडुलिपियों को माना जाता है कि वो हाथों से लिखी जाती थी और इन्हें या तो पेड़ की पत्तियों पे लिखा जाता था। तो भुर्ज नामक वृक्ष की छाल पर लिखते थे, याद रखना इस बात को। भुर्ज वृक्ष की बार्क पे लिखा जाता था, bark of birch tree, bark of birch tree, और पाम लीव्स पे लिखा जाता था, ठीक, पाम लीव्स पे लिखा जाता था, ताड़ के पत्तों पे लिखा जाता था, ताड़ पत्र पे लिखा जाता था, ठीक। तो लीव्स किसकी होती थी? पाम की, ताड़ के पत्ते। और बार्क किसकी होती थी? बर्च ट्री, भुर्ज नामक वृक्ष की। और ये कहां मिलते थे? हिमालय रीजन में, हिमालय क्षेत्र में मिलते थे। चलिए अगला सवाल, वो विदेशी तीर्थयात्री जिसने हर्षवर्धन के दरबार में समय व्यतीत किया वो कौन था? फायान, जुआन जैंग, आइचिंग या सुंगयुन? फायान, चैनसांग, आइजिंग या सुंगयुन, बताइए। वो विदेशी यात्री जिसने हर्षवर्धन के दरबार के समय में आया था, वहां पर व्यतीत किया था इसने समय, बोलो बेटा। तो ऑप, अरे ए वालों रुक जाओ ना, मुंडा फोड़ देंगे मार के, आई बात समझ में? Option number B is the right answer. Xuan Zang भी इंग्लिश में बोलते हैं, जरूरी नहीं है कि आपको ऐसे मिले लिखा हुआ, ठीक, या आपको ऐसे भी लिखा मिल सकता है, या आपको चैन सांग भी मिल सकता है, इसलिए इंग्लिश में भी देख लो, जुआन जैंग भी, भी वेन सॉन्ग का नाम क्या था, इसको हम जुआन जैंग भी बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। फायान किसके समय में आया था? ये चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था, सेकंड के समय में आया था, जो कि गुप्त वंश का राजा था, गुप्त वंश का राजा था। जबकि वेन सॉन्ग किसके समय में आया था? वो हर्षवर्धन के समय में आया था। वेन सॉन्ग के बाद कौन आया था? इत्सिंग आया था। ये वेन सॉन्ग के बाद आया था, वेन सॉन्ग के बाद आया था। अगर इनका क्रम लगाने के लिए आ जाए तो याद रखना पहले फायान होगा, फिर जुआन जैंग होगा और फिर आपका इत्सिंग होगा, ठीक है। अगला देखिए, महापाषाण क्या चिन्हित करने के लिए खड़े किए गए? जमीन के आधिपत्य के लिए, उपलब्धियों को अंकित करने के लिए, परिवार में जन्म के लिए या फिर कब्रगाहों के लिए। मेगालिथिक क्यों बनाए गए? मेगालिथिक क्यों बनाए गए? बोलो, मेगालिथिक क्यों बनाए गए?
Option number D is the right answer. Burial site है ना, मेगालिथिक में क्या होता था, एक शव होता था, फिर इसके किनारे किनारे बड़े बड़े क्या होते थे, पत्थर खड़े किए जाते थे। कई बार ये जहां पे शव होता था इसमें पोर्ट होल भी बनाते थे जिसमें अंदर जाने का रास्ता होता था, ताकि इसमें आके और भी शवों को इसमें क्या किया जा सके, दफनाया जा सके। कैसे पहचानेंगे कि ये हमारा वाला है, तो उसके लिए बड़े बड़े पत्थर किए जाते थे। इसीलिए मेगा मतलब होता है बड़ा और लिथिक का मतलब होता है बड़े पत्थर। ठीक है, जिन लोगों ने बोला उपलब्धियों को अंकित करने के लिए महाराज, इसके लिए इंस्क्रिप्शन होता था। इसके लिए क्या होता था, इंस्क्रिप्शन होता था। ठीक, हिंदी में कहते हैं उनको अभिलेख। अभिलेख का मतलब होता है पत्थरों पर खुदे हुए आदेश। ठीक, और आज का आखिरी सवाल, संघ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? संघ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है बताना है। ठीक है, तो संघ जो बनाए जाते थे उसमें प्रवेश लेने वाले स्त्री पुरुष अपने घरों में रह सकते थे। उन्हें एक निश्चित समय में शहरों तथा गांव में जाकर भिक्षाटन करना होता था। संघ में प्रवेश के लिए दासों को अपने स्वामियों की अनुमति नहीं लेनी पड़ती थी और संघ में प्रवेश करने के लिए एक स्त्री को अपने पति से अनुमति नहीं लेनी होती थी। क्या हो जाएगा answer? What should be the right answer? What should be the right answer? तो 50 का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल ठीक, क्योंकि जो संघ में प्रवेश रहेगा वो गृह त्याग करेगा तभी संघ में प्रवेश मिलेगा, तो घर में तो नहीं रह सकता। ठीक, और अपनी जो अपना जो रहना वाला जो काम होता था, खाना पीना, वो भिक्षाटन करनी होती थी, भिक्षाम देही बोलते थे जाके। संघ में प्रवेश करने वाले दासों को स्वामियों की अनुमति लेनी पड़ती थी। और वही सेम चीज, अगर कोई स्त्री आना चाहती है तो उसे अपने पति से अनुमति लेनी पड़ेगी, अगर कोई पति आना चाहता है तो उसे अपने परिवार से अनुमति लेनी पड़ेगी। ठीक, आरंभिक विहार किसके बनाए गए थे? जो आरंभिक संघ या विहार बनाए गए थे, आरंभिक विहार किससे बने थे? ये लकड़ी से बने थे। किसके बने हुए थे? लकड़ी से बने होते थे। ठीक है, तो आज का अपना स्कोर आप जरूर बताइएगा। जाने से पहले मैं एक बार फिर बता दूं आपको, आप में से जो लोग ऑफलाइन पेपर देना चाहते हैं ctet का, मेरे क्लास में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल लिंक लगा है, आप उसको जाकर भरिए। सारी की पूरी की पूरी टीम आपको ctet की मिलेगी मुखर्जी नगर में। कहां पर? बंसी वाला sweets, 629 ground floor, career power branch. ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे आपको वो लिंक मिलेगा, जब आप जाओगे हमारे चैनल पे तो इस चैनल पे मान लीजिए अभी ये जो क्लास चल रही है, आप यहाँ गए और इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही आप जाते हैं तो ये आपको गूगल फॉर्म दिख रहा है। आप इसको ओपन करेंगे तो इस तरह का एक फॉर्म आ जाएगा। इसमें अपने जवाब भर दीजिए, अपना पेपर जरूर भरिएगा कि आपका कौन सा पेपर है, पेपर वन है, पेपर टू एसएसटी है, पेपर टू साइंस मैथ है या दोनों पेपर है, ठीक। तो बढ़िया से जब अपना फॉर्म भर के और अपना सीट बुक कर लीजिए, क्योंकि फॉर्म बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी भर दिया है, ठीक है। और दूसरी बात भैया ये है कि सट आने वाले संडे को ये क्लास होने वाली है, ये क्लास होने वाली है संडे को शाम को छः बजे, ठीक, संडे को शाम को छः बजे। अभी इस पे मेरे को लाइक कम दिख रहे हैं तो जाके इसको लाइक कर दो, ठीक है। और जैसे मैंने सिस्टम हैंग किया है उसी तरह से मैथ, हिंदी और ईवीएस, यानी EVS Bhawani sir, math Ayush sir और हिंदी नवनीत सर, इनकी ये मैराथन होने वाली है 12 अगस्त को सुबह 11 बजे से, 12 अगस्त को सुबह 11 बजे से। तो पेपर वन वालों तुम्हारा तो एक मैराथन में काम हो जाएगा, ठीक। पेपर टू वालों को थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, मेरे साथ लगातार क्लासेस देखनी पड़ेंगी, ठीक है। ध्यान रखिएगा अपना। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। पत्थर पर लिखते हैं ना, इसके बारे में समझा। हाँ बेटा, अभिलेख पत्थर पे लिखे जाते थे, पत्थरों पे इनग्रेव, इंस्क्रिप्ट का मतलब हो गया उस पर इंस्क्राइब करना, इनग्रेव करना, ठीक है, इनग्रेव करना। क्लियर है बेटा? चलो, डरने वरने की जरूरत नहीं है प्रशांत जी, कॉन्फिडेंस रखिए अपने ऊपर, बढ़िया होगा पेपर, टेंशन मत लीजिए। प्रैक्टिस इसीलिए लगातार आठ दस दिन करा रहा हूं कि यहाँ यहाँ गलत कर दोगे तो वहां नहीं करोगे, ठीक है। अब हम जाएं, अपना स्कोर जरूर बताना सारे लोग और कमेंट में S S T by Sunny sir जरूर लिख देना।